दोस्तों, वैसे तो phonepe से DTH recharge करना बहुत ही आसान है, लेकिन अभी भी काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि अभी तक phonepe से DTH recharge या टीवी रिचार्ज करना नहीं जानते हैं। तो आज मैं इस वीडियो में बिल्कुल आसान भाषा में आपको phonepe की मदद से DTH recharge करना सिखाने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको अपने phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। कुछ इस टाइप का होम पेज आपके सामने दिखाई पड़ता है। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको डीटीएच वाला ऑप्शन दिखाई पड़ता है, रिचार्ज एंड बिल पेमेंट्स में। तो यहाँ पे डीटीएच वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कई सारे प्रोवाइडर आपके सामने आ जाते हैं, जैसे Airtel digital TV, dish TV, Sun Direct, Tata Sky, जो कि अभी इसका नाम चेंज होकर टाटा प्ले हो चुका है, और d2h, जो भी आपका प्रोवाइडर है उस पर आपने क्लिक कर देना है। इस केस में हम टाटा स्काई का रिचार्ज करने वाले हैं तो टाटा प्ले वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना होगा। तो इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, या तो आपके पास टाटा प्ले की सब्सक्राइबर नंबर होना चाहिए या रजिस्टर मोबाइल नंबर होना चाहिए जो कि आपने अपने टाटा प्ले से लिंक करा रखा है। कोई भी चीज़ यहाँ पे आप एंटर कर सकते हैं। हमारे केस में हमने अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दिया है। अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप सब्सक्राइबर नंबर भी यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके बाद आपने कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं आपने अमाउंट डाल लेना है कि कितने रुपये से आप इसमें रिचार्ज अपना करना चाहते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे अमाउंट एंटर किया, जैसे दस रुपये यहाँ पे मैंने एंटर किया, दस रुपया डालना चाहता हूँ तो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है amount allowed between ten to forty nine thousand, मतलब कम से कम आपको इसमें सौ रुपये का रिचार्ज करना ही होगा। सौ रुपये से नीचे का रिचार्ज इसमें नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे अभी हम सौ रुपये का रिचार्ज इसमें करने वाले हैं। आपने अमाउंट डाल के प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपने वो बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है जिस भी बैंक अकाउंट से आप इसमें पेमेंट करना चाहते हैं। बैंक अकाउंट सेलेक्ट करने के बाद पे 103, यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं इसका जो अमाउंट है वो सौ रुपये हम इसमें रिचार्ज कर रहे हैं, लेकिन ये प्लेटफॉर्म फ़ी भी तीन रुपये एक्स्ट्रा ले रहा है, मतलब टोटल अभी एक सौ तीन रुपया ये हो गया। phonepe रिचार्ज करने का तीन रुपया एक्स्ट्रा इसमें ले रहा है। तो पे वन जीरो थ्री रुपीज़ हमें इसमें करना है, तो पे वन जीरो थ्री रुपीज़ वाले ऑप्शन पर आपने क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको छः डिजिट का अपना यूपीआई पिन डाल लेना है और टिक या यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अभी हम ये रिचार्ज नहीं कर रहे हैं। आपने अपना यूपीआई पिन जैसे ही आप इसमें एंटर कर देते हैं आपका रिचार्ज सक्सेसफुली हो जाएगा। लेकिन दोस्तों एक बात आपको ध्यान रखना है, जब भी आप इसमें रिचार्ज करते हैं जिस भी टाइम पर आपका सेट टॉप बॉक्स ऑन होना चाहिए। अदरवाइज अगर आपका सेट टॉप बॉक्स ऑन नहीं होता है और आप रिचार्ज कर लेते हैं तो उसके बाद रिचार्ज होने के बाद भी आपका सेट टॉप बॉक्स या आपका टीवी नहीं चलेगा। इसके लिए उसके बाद आपको कस्टमर केयर में बात करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आपका सेट टॉप बॉक्स या टीवी चल पाएगा। तो इससे बेहतर है जब भी आप रिचार्ज करते हैं तो अपना सेट टॉप बॉक्स आपको ऑन रखना पड़ेगा। जैसे ही ऑन रखते हैं रिचार्ज करते ही आपके सारे चैनल दिखने शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से सिंपल तरीके से आप phonepe की मदद से कोई भी DTH recharge कर सकते हैं। धन्यवाद।